नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, अनुदेशक जो हैं वो शिक्षक बन गए हैं, शिक्षा मित्र भी शिक्षक बन गए हैं। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, अनुदेशक और शिक्षा मित्र दोनों ही शिक्षक बन चुके हैं। अब आप मुझसे कहेंगे कि मैं ये किस तरीके की बात कर रहा हूँ, लेकिन बात बिल्कुल सही है। जब आप अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को शिक्षक और छात्र अनुपात में सम्मिलित करेंगे, यानी कि अनुदेशक और शिक्षा मित्र इस हिसाब से तो शिक्षक ही बन गए। असल में बात पूरी ये है कि आरटीआई के तहत 30 बच्चों पर कितने अध्यापक का मानक है प्रदेश में, इस सवाल को पूछा गया था। इस सवाल के जवाब में सरकार ने पूरा एक जवाब दिया और इसमें अनुदेशक और शिक्षा मित्र दोनों को ही शिक्षक छात्र अनुपात में जो है वो सम्मिलित किया, यानी कि अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को शिक्षक मानते हुए शिक्षक और बच्चों के अनुपात में सम्मिलित किया गया। तो इस आधार पे अनुदेशक और शिक्षा मित्र दोनों ही शिक्षक हो जाते हैं, लेकिन शिक्षक हो जरूर जाते हैं पर अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को मानदेय वही 7,000 और 10,000 रुपए दिया जाता है। मानदेय शिक्षा शिक्षकों के बराबर नहीं मिलेगा। देखिए आपकी स्क्रीन पे ही है, क्या सरकार बताएगी कि आरटीई अधिनियम के अनु-, मानक अनुसार 30 बच्चों पर एक अध्यापक का मानक प्रदेश में पूर्ण है या नहीं? इसके जवाब में दिया गया है 30 अप्रैल 2022 की छात्र संख्या परिषदीय विद्या, प्राथमिक विद्यालयों में इतनी है तथा शिक्षकों की संख्या इतनी है। छात्र शिक्षक अनुपात कितना बैठता है? अड़तीस अनुपात एक। प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षा मित्रों की संख्या जो है वो 1,47,766 को सम्मिलित करते हुए छात्र शिक्षक अनुपात हो जाता है छब्बीस अनुपात एक, जो मानक के अनुसार पूर्ण है। 30 अप्रैल 2022 की छात्र संख्या के अनुसार उच्च प्राथमिक विद्यालयों में छात्र, में छात्रों की संख्या जो है वो इतनी है और अध्यापकों की संख्या भी दे रखी है 1,20,860। अब छात्र शिक्षक अनुपात बैठता है तैंतालीस अनुपात एक, जो कि पूर्ण नहीं होता। लेकिन उच्च प्राथमिक विद्यालय में अनुदेशकों की संख्या 27,555 को सम्मिलित करते हुए छात्र शिक्षक अनुपात बैठ जाता है पैंतीस अनुपात एक, जो कि मानकों को पूर्ण करता है। यानी कि जब शिक्षक और छात्र अनुपात को पूर्ण करने की बात आती है तब अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को छात्र शिक्षक अनुपात में सम्मिलित किया जाता है। लेकिन जब मानदेय और वेतनमान की बात आती है तो शिक्षा मित्र और अनुदेशक दोनों ही अयोग्य हो जाते हैं और उनको मानदेय शिक्षक के बराबर ना मिलते हुए केवल 7,000 और 10,000 रुपए ही दिया जाता है। यानी कि जब अगर बात आएगी कि सही चीज दिखाने की तो सही चीज बताने के लिए छात्र शिक्षक अनुपात में आपको सम्मिलित कर दिया जाएगा, लेकिन जब वेतनमान की बात आएगी तो वो मानक पूर्ण नहीं होंगे, आप अयोग्य होंगे और आपको इसमें शिक्षक जैसा वेतनमान और सुविधाएं नहीं दी जाएंगी। ये सरासर गलत है। और अनुदेशक और शिक्षा मित्रों को जब छात्र शिक्षक अनुपात में सम्मिलित किया जा रहा है तो उनको मानदेय भी शिक्षक के बराबर ही मिलना चाहिए। आप इस बात से कितना सहमत हैं और आपकी जो राय है वो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें। धन्यवाद।